गाइस, इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि पीरियड्स के बाद वो पांच ऐसे कौन से काम होते हैं जो हमें बिल्कुल भी नहीं करने हैं। ये वीडियो मैंने उन सभी महिलाओं के लिए बनाया है और ख़ासकर ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है क्योंकि बहुत सारी चीज़ें पालन एक साथ नहीं किया जा सकता है। जो भी महिलाएं कंसीव करने की तैयारी कर रही हैं उनके लिए मैं खासकर करना कहना चाहूँगी, यहाँ इस वीडियो में जो भी आपको बताए जाएंगे, जो भी टिप्स दिए जाएंगे वो साइंटिफिक रीज़न के साथ दिए जाएंगे, जिससे पहले भी मेरी कुछ सब्सक्राइबर आसानी से कंसीव कर चुकी है। आप अगर पहली बार आए हैं, नए हैं, तो आप भी आसानी से कंसीव कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। मैं हूँ श्वेता और आप देख रहे हैं SAHELI CLUB। अगर पहली बार आए हैं चैनल पर, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर वीडियो को आप लाइक कीजिएगा। तो यहाँ हम फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे अपने एक्टिविटी के ऊपर बात किया जाएगा कि कौन से ऐसे काम, कौन से ऐसी एक्टिविटियाँ हैं जो हमें पीरियड्स के दौरान बिल्कुल भी नहीं करनी होती है। तो अगर यहाँ पे हम फर्स्ट ऑफ ऑल बात करें पहले पॉइंट के ऊपर, वो हमारे एक्टिविटी से रिलेटेड होगा, यानी कि मेरी कुछ सब्सक्राइबर हैं जो एक्सरसाइज वगैरह करती हैं, तो पीरियड्स के बाद आप एक्सरसाइज करना स्टॉप कीजिए पूरी तरीके से, क्योंकि आप कंसीव करने की तैयारी कर रही हैं। इस केस में कहीं भी आपका झुकना या अलग एंगल पे कुछ भी करना ये प्रॉब्लम कर सकता है। सेकंड पॉइंट के ऊपर हम बात करेंगे, आपके खाने पीने के ऊपर बात किया जाएगा। देखिए, खान पान के अंदर आपको क्या करना है कि ठंडी चीज़ें नहीं खानी है, फ्रिज की चीज़ें नहीं खानी है, बाहर का खाना नहीं खाना है, कोल्ड ड्रिंक वगैरह ये सब लेना अभी स्टॉप कर दीजिए, क्योंकि आप कंसीव करने की तैयारी कर रही हैं। आप नेचुरल चीज़ें, हरी पत्तेदार सब्जियां, इन सारी चीज़ों को, फ्रूट्स को, इन सारी चीज़ों को लीजिए, अपने डाइट के अंदर शामिल कीजिए। थर्ड पॉइंट के ऊपर हम बात करें तो ये बात किया जाएगा, थोड़ा सा हमारे हाइजीन के ऊपर बात कर लेते हैं। जहाँ से जिस हिस्से से आप यूरिन पास करती हैं उसे पूरी तरीके से क्लीन और ड्राई रखना है। क्लीन कैसे करेंगे? जितने बार आप जाती हैं यूरिन पास करने उतने बार पानी से आप उसे धो सकती हैं। ये तो हो गया क्लीन। अब ड्राई कैसे करें? ड्राई करने का आसान तरीका है, आप टॉवेल से उसे पोंछ सकते हैं। टॉवेल आपके बाथरूम में होगा, जिससे आप जितनी बार जाती हैं उतनी बार आप क्लीन कीजिए, ड्राई कीजिए। जब आपका हाइजीन मेंटेन होगा तभी जाकर कुछ ना कुछ होगा, क्योंकि आ, मेरे कुछ सब्सक्राइबर हैं जिनको इस तरह की प्रॉब्लम्स हो जाती है, कई बार उस हिस्से में खुजली की प्रॉब्लम आ गई या फिर उससे रिलेटेड स्वेलनेस या किसी तरह की स्मेल आ रही है, इस तरह की भी चीज़ें, ये सब कुछ आपके क्लीन करने से हो जाएगा। सिर्फ क्लीन, उसमें आपको मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप कुछ वो लीजिए धोने के लिए, कोई सोप, डिटर्जेंट, ये सब कुछ मत, कुछ भी मत इस्तेमाल कीजिए, ना ही कोई चीज़, आप नॉर्मल पानी से आप उसे धो सकती हैं। फोर्थ पॉइंट के ऊपर बात करें, अपने बालों के ऊपर बात करें तो पीरियड्स के बाद आपको अपने बाल बिल्कुल भी नहीं धोने होते हैं।
बाल नहीं धोने से आपका जो यूट्रस है वो हमेशा एक गर्म टेम्परेचर में रहेगा, एक ऐसे हल्के गर्म इन्वायरमेंट में रहेगा जिसमें बच्चा जो होता है वो बहुत आसानी से सरवाइव कर पाता है। लास्ट और फिफ्थ पॉइंट के ऊपर बात करें, आपकी एक्टिविटी के ऊपर बात करें तो आपको ज़्यादा जंप नहीं करना होता है, आपको झुक के कोई काम नहीं करना होता है। किचन का भी कोई भी आपका काम है आप खड़ी होकर कर सकते हैं, जिससे बहुत आसानी से आप इन चीज़ों से झुकने से कोशिश कीजिए ज़्यादा सीढ़ियाँ नहीं चढ़े, और अगर चढ़ती भी हैं तो रुक रुक के चढ़िए, क्योंकि कंसीव करने की तैयारी में आप ऑलरेडी बहुत कुछ कर चुकी हैं, तो आप एक बार इन सारी चीज़ों को भी ज़रूर आजमाइए। Thanks for watching, मिलती हूँ कल की वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.